नमस्कार मैं हूँ नीरश महरा और आप देख रहें एवन डिवी का खास कारे करम मुद्धागरा मुद्धागरा में बात करेंगे जल है तो कल है जिस तरह से पानी की समश्चा को लेकर ना क्यों रास्तान में अपर तो पूरे देश में या यूं कह सकते हैं कि पूरे विश् के लिए त्राहिमा मचा हुआ है जैपूर राजदानी में भी पानी को लेकर कई इस्तानों पर चल संकट है कई लाकों में लोगों को पीने का पानी खरीद कर पीना पड़ रहा है टैंकरों से की जारी है कहने को तो प्रसासन की और से लेकिन लोगों तक पेने का पानी नही पहुंच पारा है इसमें अधिकांस जो परकोटे के बाहरी इलाकों की जो आउटर्स कोरोनिया है वहाँ पर लोग टेंकरों से महंगे दावों पर पानी खरीद कर पीने को मजबूर रहा है पानी का संकट है लेकिन सरकार की तरफ से कोई ठोस कदम नहीं उठाय जा रहे बरसा देख रहे क्यों नहीं वहशे की सोच रहे क्यों नहीं जल्स औरक्षन की तरफ सरकार और और जाम जंता जागृद्ध हो रही इन्हीं तमाम बातों प्र मिश्रा जी आपका बहुत भुत रह्त हैं दोनों ही जल सनक्षन और परियाव नख्रूशन केby काम करते हैं मिश्रा जी आखिर कार क्योंकि पनी फैक्टरी में पैदा नहीं हो सकता है सरकार बना НАीं वह सूखे पढ़े हैं अतिकर्मन कर लिए रहे हैं और कहने को तो बांध है लेकिन वो रगिस्तान बन चुके हैं वहां पर रतिकर्मनों की बाड़ है आखिरकार कैसे पानी बचेगा कैसे पानी सरक्षित होगा क्या करना चाहिए सरकार को देखिए सरकार को आपने विग्यानी को आ गए लेकिन उस पानी को मिठा नहीं कर पाए तो जो पेजल है उसके समश्या बहंकर रूप से फैलती जा रही है और सबसे बड़ी बाती है कि जैसे मैं अभी अपने प्रिदेश की बात करूं मेरे प्रिदेश राजस्थान में पानी ठीक बात्रा में रहा है और जब भी जेपूर बसा तो जेपूर के चारों तरफ हमने बांदों का अच्छा बंदों का निर्मान किया नदियां बाहर के नदियां आके मिलती थी रामगडबान में पानी अच्छा आता था लेकिन वो आपने जैसा कहा कि अतिकर्मन हो गए रहा पानी वहां का सूख अब क्या है कि जब कोई चीज ही नहीं और जो पैदा नहीं की जा सकती तो सबसे बड़ा उपाय है इसका कि पानी का संग्रक्षन कैसे किया जाए लोगों को कैसे समझाया जाए कि पानी का सद्यूपियोग करें दूर्पियोग बिल्कुल ना करें जैसे आज अधिकतर या बेनार रूट पर चले जाए पानी की इतनी जबरदस किलत है कि कल मानवस रंखलाएं बनाई लोगों ने पानी पीने के लिए नहीं था जगड़ें फसाद हुए यहां तकी पुलिस बुरानी पड़ गई तो ऐसी स्थिति क्यों हो रही है क्योंकि इस समय सरकार लोगों से 10% पानी कम रहेगा डेक्लेर करें 7% लेकि हो सकता इसका आगणा ज्यादा भी हो हो सकता कम भी हो यह कोई यह भविश्य पर निर्बट करता है लेकिन जो पानी हमारे यहां आता है बपर सत से उस पानी का सट्रक्शन बहुत-बहुत जरूरी है बिल्कुर सुरजी पादि का सरक्षंड ज़रूरी है बरसाती पानए का देखरेग जरूरी है लेकिन कहले वो सरकार ने जो सरकारी उमारते हैं वहाँ पर वोटर हार्वेस्टिंग सिस्टम भी बना एक किन वह अधिकांस्त्य है अगर कहीं कभी आप देखें करेंगे तो अधिकांस थैंट आपको बंद्रानी नहीं सकता है जमत कई से लुए को आखिरकार कहीं हम लोगों को खुदों को भी जागरुक हूंता हर काम सरकार के भुरु से नहीं चोड़ा जा सकता सरकार पहल करने पड़ेगी कहें ने कहीं समझाए इसका दोर चलाना पड़ेगा जन जागरन करना पड़ेगा आपको लगता है इसकी जरूरत है लेकिन मैं यह बताना चाहूंगा कि जनता की हाथ में केवल अवेरनेस और कुछ का पाड़े बचाने की जो क्षमता है उसके अलावा विसेश कुछ करने के लिए होता नहीं है और आपने देखा होगा कि जब हम सुनते हैं रामायन में कि एक गिलेरी जो है वो जारी थी जब पूल समुद्र में बन रहा था उस समय गिलेरी जाकर की मिट्टी में लोड़ती और समुद्र वाकर जड़का देती तो जो समाज और वक्तियों के आप बात कर रहे हैं उनके जो परियास है वो गिलेरी मातरी गिलेरी के जो परियास है वो ही साबित हो पाएंगे और उतना ही कर पाते हैं लोग बाग लेकिन आज जो सरकार के पास में एक बड़ी मसीनरी होती है बड़ी विल पावर होती है ब प्रबंदन करें ठीक है होना चीए बहुत जरूरी है सारी बाता सरकार पर नहीं चोड़ने चीए लोगों को जागरूक होना पड़ेगा और पानी बचाने के परियास करने पड़ेंगे पानी नहीं बचाएंगे तो पीएंगे नहीं तो जीएंगे कैसे लेकिन आज प्रशन होएं निकल करके आता है कि सरकारों के पास में इतना सब कुछ होने के बाद में परियास क्यों नहीं हो रहे हैं सार तक प्रियास होने चीए और एक गाइडलाइन ते होनी चीए आप देखे बार-बार campaign चलते हैं जो आवाज आती है मीडिया से आवाज आती है और पानी की तो जितने भी जिल पर राजिस्तान के जिल पर पात नदीन आले तलाब है उनको बचाने के लिए बुमाफियाओं से और उनमें दुबरा पानी आ सके इसके इसके लिए हम लोग सरमदान भी करते हैं तीन चार दिनों से हम लगातार जैपूर सहर के विबिन तालाबों पे जो जल स्त्रोत है उन पर जा करके सहमदान भी कर रहे हैं पिछले लंबे समय से जुड़े वे वियो लेकिन आपको लगता है क्योंकि रामगर्ड बांध का भी मैंने देखा आप उसमें भी लागातार संकस करते रहे हैं लेकिन अधिकर्म लोगे चलते रामगर्ड बांध म पिछले लंबे समय से पानी नहीं आया है और जो नदियां जिन नदियों को अदि देखते हैं बच्ष्पन में वह नदियां बिल्कुल रेट के धोरे भन चुकी है वहां भी अतिकर्मन हो गए हैं उन नदियों में पानी आना बंद हो गया है सारे राष्टे बंद हो हैं बरसात का जल तक उन नदियों में नहीं जा रहा है तो कहीं न कहीं जो प्रशासन है उसको कारेवाई करने चीए अतिकर मरठाने चीए या फिर वही कोई नए डाक के तीन पात प्रशासन कारेवाई के नाम पे करेगा कि आप देखी है जिब राजस्ग्तर से पहले के हम बाद करें जब राजाओं का सासन था तो उस समय बहें जो करेские हो नौँ के सासन वा दे रहुए। canton सेभात ही एंधर जन्ता का सव्लित के लिए इंध का निर्मान हुआ था जैपूर जब बसा था उसके लगबक डेड़ सो साल बाद में रामगर बांध और अन्य चार छोटे बांध उनका निर्मान हुआ था और जैपूर बसने के लिए तब रामगर बांध का निर्मान हुआ था स्वीडन एडवर्ड को बुला करके महराजा मादो सिंग सेकेंड ने रामगर बांध का निर्मान करवाय था और तेरा चोटे बांधों का निर्मान करवाय था अब हालात देखिया आप रामगर बांध है कालक बांध है आक लेकिन आज जब बात आती जल सरंक्षन की तो हमें वो याद आते हैं वो राजा माराजा भी आते हैं वो सासन भी आता है वो लोग भी आते हैं उसके बाद में आप देखिए नदियों को चैनलाइज करने का काम किया गया था अटल जी के समय में जब बात सली थे नदियां जोडने की तो लोगों के एक उम्मी जगी थी आज बनी थी आज भी देश के ऐसे बड़े बुभाग है जिनके अंदर इतना पानी के दिखता है कि और राजस्तान समेथ उत्र बारत के बहुद से स्टेटेस है जो पानी की किलत के सामना कर रहे हैं बारामीनों तो नदियों को जो चैनलाइज करने का काम था जो तरुकरे का सरकारों के वा समाझ बासमें आज जो सिच्विशन आज जो अभी वरतमान समय में जो पाने की उपलब प्रता है वो बहुत कम है आज की आज हम नदियों की जोडने की बात कर रहे हैं वो ऐसा नहीं कि हमने कल योजना बनाई परसों ने लिकिन कम से कम काम तो स्टार्ट हो एक मैं इसी बात प्यार हूँ इ आज जल संक्रक्षन के लिए एक बड़ी योजना बनाई जाए सोफ मेंटर का प्लाट है उस पे भी वाटर हार्वेस्टिंग जरूरी कर दी जाए वो ही पानी जब जमा हो जाएगा दर्ती में तो पानी का लेवल उपर आ सकता है मैं करो छोड़ छोड़ प्लाट हो बज़ जार क्रोड रुपे खर्च हो रहे हैं पानी ही नहीं जो हाँ पानी नीए तो पानी आएगा कहां से इसे अच्छा यह है जैसे बरिसाथ के मौसन के पहले सरकार को यह करना चाहिए था कि वो सब लोग अपना जैसे पब्ली की सह भागिता होती ना पीपीपी मोड पे वो कि नहीं करना चाहती है गौवर्मेंट सिर्फ और सिर्फ पाइपलाने बिचाना चाहती है जो आप बता रहे हैं कि वाटर हर्वेस्टिंग सिस्टम बना भी लिए जाएंगे तो उससे वाटर लेवल तो उपर होगा उस इलाके का लेकिन जब हमारे अधिकता डार्क चोन साब नदियों को जोडने की बात की जाती है क्योंकि अगर उस प्लानिंग पे काम नहीं होगा अठल जी नहीं होगा अगर उसके बाद उसका फॉल उप होता लगातार फॉल उप होता है शैद आज उसका फाइदा अपने को मिलने की उम्मिद हो जाती लेकि उसे फॉल उप नही यह कहीं वापस मुदी सरकार आई है तो कहीं कहीं उस पर काम हो तो आने वाली पीडियां उनको दिस समशा का समदान इस समशा का सामना नहीं करना पड़ेगा एक नहीं इतर में रहे था जिसे अभी आपने फर्माया कि पाइप लाइन बिचाना जरूरी है मेरा एक चोटा कि अब लाइक हर साल पानी इतना तरी को रामगर्ड में लाने के लिए एक त्चाइब की होज़ना की तेरा साल से बनी बनी पड़ी है सरकारें तीन से लिए आकर के हम लगातर मांग करें हम कोट में भी गए पी-एम तक भी गे थे लेकिन उसके बावजूद उसको बिल्कुल ठंडे बस्ते में डाल जेगे उस योजना को और दूसरी जो योजना हैं उनमें पाणी पाणी का पैसा उनमें बाया जा रहा है तो मै यह सरकार की मनसा भी ठीक नहीं है जिसके जन्ते की तिन सरकारें बदल जाए बनी हो जब कि वही पैसा का डीपी आर के अनुसार उस पर खर्च हो जाता तो शायद रामगर बांद लबालब होता जेपूर से पानी की समझा का सामझा निकरना पड़ता और जो भी सरकूर से पानी आ रहा था वो जेपूर की आउटर्स कोलोनियूम सप्लाई हो जाता ताब नेरज जी ऐसा है कि अभी आप देखिए चार पांच यहां भेंकर डार्क जोन हो चुके जैसे आप जो टोड़ा में लीजिए जो टोड़ा में लीजिए 400 मेटर नीचे पानी चले गया है प दूसीत है कोई मिनरल नहीं उसमें दूसीत दूसा सबसे बड़ी है कि आज यह जो पानी इसका है सी स्कीम जैसी बनी पार्ग जैसे कॉलोनी जो प्रॉष कॉलोनी जिनको बोलना उसमें नाइट्रीट की मात्रा भोज जाता है सांगे देर में पूरे आप चले जाहिए यह पानी लेके खुश हो रहे हैं पानी पी रहे हैं कितनी बीमारी यहां से ग्रशित होने वाले हैं अभी एक सर्वे में यह आया कि अगले पांच-छे साल बाद में हर गर में कैंसर का रोगी होगा जो ऐसी सूचना या रही है सरकार सो रही है सरकार से हमने जब भी बात करने क कोशिश की आज ताइम नहीं आज हम वहां जा रहें हम वहां जा रहें और उनको यह भी द्धान नहीं इस बात का कि इनके जिन नीचे वाले जो लोग है वो हमसे वारता करें इसके लिए हमसे कोई से ले सकते हैं वो ले वो कुछ करें लें कि वो कुछ करना ही नहीं चाहते हैं उनको यह लगता कि बरसाथ आगए फिर हार कई मामला दब जाएगा लेकिन अपने पाइप लाइन तो बिच गई बस वो काम खतम हुआ तो पाइलमें पिछाओ लेकिन मेरा नहीं जो रहता है नदियों जोडने की जो बात चल ली है या डीपिया जो बिन बन चुकी है बांदों से अतिकर्मन हटाने की जो रहता है ताकि जो बांदों तक पानी पहुंच सके जिन जो तालावों में पानी आता था उनमें पानी पहुंच सके नदियों में जो पानी रुका पड़ा है वो पानी पहुंच सके लेकिन कहीं कहीं सरकार में भी सोचती है कि अभी क्या करना है वो अभी के साब से योज़नाय बनाती है उसक ब्रेक के पाद आपका अपनि genetic 본 दिये ब्रियां बोज़ा कि ब्रे आए दिन लोग सड़क पर उतर रहे हैं धरना प्रदेशन कर रहे हैं कई इस्तानों पर साथ से आठ दिन में लोगों को पीने का पानी मिल रहा है तो इस से आप लगा सकते हैं कि पाने की कितनी विकट समश्या है इसके बहुजूद जैसा सुरज जी ने बताया कि तीन सरकारा निकल चुकी है डिप्यार बने वे रामगार बांदे पानी राने के लिए ऐसे ही अटल बहर इवासपई की समय नदियों को जोड़ने की बात चली थी यदि उस समय उस पर काम सुरू हो जाता तो आज ये समश्या का सामरा नहीं करना पड़ता क्योंकि कई प्रदेश ऐसे ह है जहां पर बर्शाद के चलते बाड़ की स्थिति होती है करोलों की संपतियां तहस नहीं सोजाती है जाने जाती है और कही प्रदेश हैसे हैं जो सुके के चलते वहां पर जो है रिगिस्तान बने वे हैं लोगों को पीने का पानी रही है फसले नहीं हो रही है तो कहीं कही सरकारों को प्रियास करना पड़ेगा यह सोचें कि नहीं यह कब होगा कैसे होगा अगर सब लोग इसी तरह सोचते रहेंगे ते फिर यह लगता है कभी सुराजी नदिया जोडने काम हो गाई देखे निरत जी हम राजस्तान के निवासी है और राजस्तान की जो आप इतियास देखे कल्चर देखे संस्कृती देखे उसके अंदर सबसे महत्व पूरुन है प्यासे को पानी पिलाना और उसके लिए आदो सरकारे काम कर रही है मैंने पहले भी काता उस समय नहीं सिर्फ काम करे जो बड़िया काम करे त लोह होते रहुं के वह काम करते से जल प्रबंन का आप देखिए जयपूदर करके यह कोटी का निर्मान pan पाने लेकर के आये थे मान सिंग जी सेकेंड के जमाने में तब आप देखिए किस तरीके से 27 इंसकी पाइप लान डाल करके और पूरे जैपूर में पाने लाने की ओजना बन गी थी लेकिन आज बात वहीं निकल करके आती है कि सरकारों के स्तर पे आज वो जो नदी नाले बा रगुलर बर साथ में वो बरतें बारिस तो आती है लेकिन पानी चलक के निकल जाता है परबात पूरे की कोले चामोरिया बांद है कदम कुंडे राणी जी के बावडिये माजी की बावडिये 14-15 बावडियां ऐसी है जैपूर के अंदर जिन में बर साथ का जो पानी प्रि कि जंगल खड़े हो गए तो बावडी तक पानी पहुंचे का कैसे जिन बावडियों का आपने नाम लिया हो सकता उनके आसफास पूरी तरह चारो तरह पतिकरमन हो चुके हैं बड़ी-बड़ी बिल्लिगें खड़ी हो चुकी है पानी आने का रास्ते बंद हो चुके हैं तो इस तरों का ही रखरकाओं नहीं कर पाएगी तो जिन बावडियों का अपने नाम लिया है वो भी थोड़े दिनों मुझे लगता तस्वीरों में नजराएगी बिल्कुल मिश्राजी जरुत इस बात किया कि सरकार को अब जो है दिर्ग कालन योज नहीं बनानी पड़ेगी क्योंकि तवरित समश्या का समाधान तो हो जाएगा आज पानी चीए उन्होंने फिर आदेश दे दिये इतने नलकूब खोदने हैं और पानी का सप्लाई करना है लेकिन आने वाली पीडियां को पानी कैसे मिलेगा उसके लिए तो जरूरी है कुछ उनकुछ ऐसा इंतजाम समाध करना जिससे लोगों को आने वाले पीडियों को पानी मिल सके क्योंकि अभी जब पाथ से साथ दिन में कुछ इलाकों में पानी आ रहा है खूब फेल गया उन इलाकों में पानी की समश्या बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी इमारते बनी हुई है और वह टैंकरों से पानी पहुंच रहा है तो कहीने की समश्या बड़ी है ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ जो नलकूब खोद के काम चला लें जो आपने नदियां जोडने की बात कहिए उ अब मैं आप से कर रहा हूं कि यह देखे सरकार के कि किती बेरूख ही है मैं अंकित करना चाहूंगा इस बात को यहां कि जो पानी दर्वेट नदी का सप्लाई किया जा रहा है वो बिलकुल टीटमेंट नहीं हो रहा उसका उन्टीटिट पानी लोग पी रहे हैं निस्चित सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि आज जो अपने शोट्रम की बात कर रहे हैं शोट्रम में यह है कि एक तो बगवान करें बारे साथ बहुत अच्छी आजए इन केस बारे साथ अच्छी नहीं आती तो आज यह मानके चलें कि सबकी यह जून अगला जून आने वाड़ा है तो हमें क्या करना है कि छोट जोटे प्लांट इन पे पीपी मोड पे हमें वाटर हार्वेस्टिं का प्लांट लगाने ही पड़ेंगे वाटर हार्वेस्टिं के सिस्टम्स लगाने ही पड़ेंगे वरना यह पोजिशन आ जाएगी साथ अगले साथ अगर अच्छा पानी नहीं है आपकी बार तो क्या होगा कितना भैवास्तिति आ जाएगी कोई कल्पना से बाहर है अब की कड़ाई से पालना हो और कानून का पालनों लोगों की अवेर्नेस बड़े और लोगों को इस बात को जागरत हो इस बार मैं समझता हूं कि हर दे को नगरात्मक चीज में से पोजेटिव चीज निकलती है जो पाड़िग के की बार आ रही है लोगों को यह टेंकर की पे और टेंकर दोसो तीन सुर्पे काता था अब वो जब टेंकर जैपुर के आउटर में पिछले दस दिनों से 607 सुर्पे का टेंकर लोग ले रहे हैं और उसके लिए लड़ रहे हैं तो मैं समझता हूं कि लोग पानी के महत्रों को समझ पाएंगे और जो वेक्ति वेर्थ पान को खुला चोड़ देते और रात बर सटको पानी बेतर रहता है तो इस तरह के जो हलात है तो जल को हम किस कीमत में आंग सकते हैं आज एक टेंकर हम जरूर ले रहे हैं मानलों पांसो का जार रुपे का लेकिन वो उसकी कीमत निये पानी की तो एक बूंद है और यह बूंद के अंदर इतनी किल्ड़त हो गई है पानी के बूंद नहीं मिल रही है सहरों के अंदर हमको पैसे सुपनब दो रहा है जल तो वो जो जिन लोगों को पानी नहीं मिल रहा है गाओं में भी आप देखिए चुरू बाड मेरी बिकानेर आज बीस चेतर है वहाँ पे तब लोगों को समझना पड़ेगा हम मानगर में बेटे हैं सहरों में बेटे हैं उपलवता है पैसे से लेकिन इसका मतलब यह नहीं की उपलवता जिन्दगी बढ रहेगी कब तक रहेगी आड़ी वाले पीडियों को हम जहर देखर करके जारें लोगों में पानी का दूरूपय व्यक्ति को एक मटका पानी भरने के लिए कितना परिशान होना पड़ रहा है वो दस मटके दस बाल्टे नाने में खरच कर देते हैं जी बिलकुर सही करें आप और यह आपने बहुत सही कहा कि यहां के जो अपुलेंट लोग हैं जो धनाड़े लोग हैं उन्हें बिलकुर पैसा उन लोगों के पास में वह सोब काम कर सकते हैं पानी लेकिन आप माथ में और यह फिर मंगा लेगी वह कर एक जार बेकी बोटल आएगी वह फिर लेंगे क्योंकि आप इतना पैसा उन्होंने करुप्शन से पैदा कर लिया मैं बिल्कुर ऑफ बोल रहो आपकी चैनल क पानी कम जितने बड़ी को नियुक्त जादा लेकिन वहीं समझ पाथे कि यह इसमें मिनरस ने आपको बता दू कि जितनी छोटी को नहीं जान संग्या बहुत जादा है और बड़ी को नहीं जांग तो कहीं नहीं देखिए जनता को जागुरुक होना पड़ेगा सरकारों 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 को तो जागुरूख होना ही पड़ेगा सरकारों को योजनाय तो बनानी पड़ेगी सरकारें जो अलपकाली नियोजनाय बनाने के चक्कर में लग रही है क्योंकि जो अरफसर है वो पैसा कहिन कहीं बनाने के चक्कर में क्योंकि उनको पता है अगर प कि एसे क्रांति आने चीए जैसे हरित क्रांति है तो पानी बचाने के विए क्रांति पानी खतम होने वड़ा है आपको बताओ जिसे सवच अभियान चला आप कुछ अपिल करना चाहेंगे बहुत कम समय है और वो केवल पाने की बूंद के लिए तरस्तो करके कल्यूग को आमंतन दे बेटे ते तो वैसे ही आज हम अगर जल का दुर्प्योग करेंगे जल को वेर्थ वाएंगे नालियूं बेजेंगे तो आने वाले कल के लिए हम ज बचाने सी संभाव है तो बिल्कूल धन्यवाद सूरजी मिस्रा जी आपने दोनों ने बताया कि किस तरह से पानी को बचाने की जरूरत है जल जो है किसी फेट्री में कारखाने में पैदा नहीं हो सकता जल बरसाट से ही आता है और कहीने कहीं हमारी जागरुकता इस जल को बचा सकती, जो हमारा कल बना सकती है, वरना तो आने वाली नस्ट ने हमें जो है माफ नी करेगी और सरकारों को भी चाहिए कि बनान, जनता को जागरू करे ताकि जल बत सके मुद्धागर में, आज के लिए इतना ही ताजातरीन खबरों के लिए देखते रही एवन टीम.